नमस्ते, आप सभी का स्वाकत है आज के सेशन में जिसका टाइटल है डाइलूशन्स यह हमारे बेसिक्स ऑफ केमिस्ट्री सीरीज का एक और नया माइल स्टोन है जो हम आज अचीव करेंगे इस बात को अच्छे से समझता हूँ कि जब केमिकल्स और उनके जो स्टॉक सॉलूशन्स होते हैं उनके स्टॉक सॉलूशन्स के डालूशन्स करने की जब नौबत आती है तो काफी इशूस क्रियेट होते हैं आपके पास एक पर्टिकुलर कॉंसेंट्रेशन का स्टॉक परिशानी होती है अलग-अलग जो परसंटेजेज जो हमने यूनिट्स देखे थे के 10% वेड़ वाल्यूम एफ 10% वाल्यूम इस तरह के जो कॉंट्रीटीज होते हैं उनको के टाइम पर किस तरह से हैंडल करना है इस से रिलेटर जो भी जानकारिया वह आज के सेशन में हम पर करेंगे तो बेसी के लिए यह चैमेस्टी से रिलेटर जो मैथमेटिकल प्रॉलम्स आते हैं इतरिस्पेक्ट वेरियस प्रेक्टिकल अन एनलेटिकल फ्रोसीजर उनका उनकी जो इस्यूस हैं उन इस्यूस को क्लेरिफाई करके उनकी लिए सॉलूशन जूड़ने का काम करेंगा तो थेंक्यू वेरिमच आज के सेशन में हमारे साथ जुड़ने के लिए चलिए शुरू करते हैं हमने अब तक युणिट नॉर्मेरेटी और स्ट्डैरडिजेशन के जैसे जो बेसिK केमिस्ट कंसेट्रक्षिट्र को चे पड़ा है हमने प्रिटी भी दिखा है और साथ इस साथ हमने एक्सपरिमेंट्स बीवर्चल experiments भी perform किये हैं, इसमें हमने standardization के साथ 7% purity को भी determine किया है, with respect to instrumentation हमने pH-metry, Carl-Fisher-Titrimetry, थिंदेर chromatography, high-performance liquid chromatography और gas chromatography जैसे जो सबसे critical analytical procedures हैं उन सभी को in-depth cover किया है तो यह सब पूरा हो जाने के बाद एक basic topic जो हमारा एक बज गया था, जो मैं चाहता था कि हम cover करें, उस topic पर हमने एक छोटा सा session plan किया है और आज हम उसी session को fulfill करेंगे तो सबसे पहले एक prerequisites establish करना ज़रूरी है क्योंकि जब हम calculations में सीधा उतर रहे हैं तो इसके लिए एक बास समझना आवश्यक है कि इसके बहुत सारे concepts involve होने वाले हैं और उन concepts के बारे में यह expected है कि student को पहले से पता होना चाहिए अगर ऐसा नहीं है तो फिर basics of chemistry के जो जितने भी sessions हमने बनाए हैं आप please do sessions को ठीक से ध्यान से पढ़िए और फिर इस session को देखिए क्योंकि जब तक उन सारे concepts की understanding आप में अच्छे से नहीं है तो आप basically यह calculations को करना आपके लिए तुदा मुश्किल हो जाएगा it's not impossible but still it will be difficult आपको कई सारी बाते समझ भी नहींगी यह कोई particular बात क्यों किये जा रही है इसलिए आपको fundamentals आपके clear होने चाहिए आपको fractions और decimals क्या होते है इनके rules क्या क्या है rules के साथ साथ इनको आपस में conversion कैसे किये जाते है ratio और proportions क्या होते है percentages क्या होते है liquid measures क्या होते है concentrations dilution कैसे किया जाता है stock solution का और फिर business mathematics से related और बहुत सरी से हम इस session में देखेंगे और finally conclusion के साथ session को खतम करेंगे तो सबसे पहले हमारे objectives देख लेते है be able to define a stock solution हम चाहते है कि at the end of this session हम stock solution की definition कर सके है दूसरा का we should be able to calculate dilution concentrations तो अगर हम किसी particular stock solution को dilute कर रहे है तो dilute जो stock solution है हमारा कैसे dilution करना है be able to determine dilutions of liquid solids आपको ointment का dilution करना है for example या फिर आपको tablet जैसे solid dosage form बनाने है तो chemicals बनाने है तो उन में उनका dilution कैसे किया जाता है तो वो भी आपको देखना होगा be able to perform allocation calculation allocation calculations कैसे perform करने है यह भी हम इसी session में देखेंगे तो in general में आपको in short एक बात बतना चाहूँगा कि हम stock solution कैसे बनाते है तो it all starts by weighing the quantity you need तो यहाँ पर image में आप देख सकते हैं यहाँ पर दिखा है एक weighing balance है analytical weighing balance उसके उपर 10 gram quantity ली गई है cobalt chloride dihydrate की और फिर इसको volumetric flux में add कर दिया गया है और फिर ethanol डालके उसको थोड़ा सा dissolve किया गया है तो यह एक method हो गया दूसरा एक leading method कुछ ऐसा है कि यह जो enclosed space इसके उपर बनाई जाती है जिसके अंदर एक छोटा सा stand होता है और volumetric flux को ही उसके उपर रखा जाता है और फिर volumetric flux के अंदर ही आप जो powder यहां पर दिख रही है आपको equipment को tear करके यानि कि zero setting करके उसके उपर पाउडर डालते हो तो इससे ही आपको फाइदा मिलता है कि यह एक दब trace amount का loss होने वाला है क्योंकि यह butter paper है butter paper के उपर आपका chemical है तो यह chemical जो चिपक जाएगा उसको आप recover नहीं कर सकते है कितने भी आप चाहें तो वो loss है वो loss आपको इस volumetric class में नहीं मिलेगा अगर volumetric class की आपका weighing balance पर हो लेकिन यह कब उसके लिए special designed weighing balance यह होते है उनहीं का इस्तमाल करना है अगर इस तरह का traditional weighing balance है आपके पास तो butter paper is a better option तो एक funnel का इस्तमाल करके आपको ethanol इसमें add करना है अगर यह cobalt chloride का पाउडर अगर यहाँ पर inner wall को अगर stick हुआ है तो आपको ethanol इस तरह से add करना है कि वो drain करके bottom पर चला जाए एक बार ethanol में वो dissolve हो जाए तो आपको फिर volume make up करना है उसको पहले mix करके dissolve होने के बाद ethanol तब तक डालते रही है जब तक volumetric flask पे जो marking है वहाँ तक liquid ना आ जाए तो कुछ इस तरह से यह आपका बन गया stock solution 500 ml आपने 10 gram लिया जो cobalt का compound है और उसको up to 500 ml आपने dissolve करके dilute कर दिया तो कुछ इस तरह से आपने solution बना दिया तो इसका percentage calculate अगर आपको करना है solution का percent string तो आप कैसे करोगे you know the quantity added 10 gram है तो 10 divided by 500 ml is equal to multiplied by 100 is equal to 2 याने कि यह 2% weight by volume मन जाएगा तो चली यह कुछ points देख लेते है stock solutions के point of view से पहला point है stock solutions or solids are generally concentrated solutions or solids that are used to prepare weaker ones तो यह stronger ज्यादा highly concentrated solutions या फिर solids होते हैं जिनको फिर dilute किया जाता है in order to prepare weaker ones बराबर stock solutions or solid concentrations are often expressed as ratio strength that is weight by volume और weight by weight तो यह units हमने study किये है units chapter में weight by weight का मतलब और weight by volume का मतलब आप सभी रोग जानते हैं तो इन units का इस्तमाल करके ratio और strength के मदद से इन concentrations को express किया जाता है जैसा कि अभी यहाँ पर for example 1 by 1 as to 400 weight by volume इसका मतलब यह है कि आपको for every one part of solute 400 parts of solvent आपको add करना होगा तो total parts हो जाते हैं 400 तो कुछ इस तरह से यह weight by volume का आपने ratio रखा है और यह आपको solution की strength भी बताएगा तो dilution of this concentrated solutions of solids creates a smaller concentration in a higher volume that will allow for easier and more accurate measurement of a desired quantity तो यह बात तो सही है अब आप कोई भी सवाल पुछेगा न भी यह सब करने की जरूत क्या है directly हमें जो concentration का solution चाहिए वो हम directly क्यों नहीं बनाते हैं फिर stock से फिर यह तो काम double हो गया ना तो इसका कारण यह है कि कुछ एकदम कम concentration वाले solutions होते हैं उनको बनाने के लिए जो accuracy चाहिए वो accuracy हमारे analytical balances हमारे manual procedures में होती नहीं है इसलिए यह आसान है कि जो quantity हम accurately and reliably measure कर सकते हैं उसकी मदद से हम एक high concentration वाला stock solution बनाए और उसको फिर serial dilution या फिर इंदम systematic तरीक से dilute करके हमारा required concentration का solution जो हमें processes में use करना है वो बनाने तो यह basic reason है कि stock solutions होते क्यों है तो जैसा कि हमने अब देखा कि stock solutions के मदद करके dilute solutions भी बन सकते हैं तो देखिए for example यहां पर stock solution है stock solution में से आप एक graduated pipette है आपकी उसमें से आपने sample निकाला उसको एक another dry clean empty volumetric flask में transfer किया और फिर उसको फिर बाद में solvent डालके आप volume makeup करके तो आपके पास एक कम concentration वाला पर 100 mm right यहने के 50 weight by volume आगे है ना weight by volume and has the volume doubled now has a concentration of 25% only naturally अगर आपके पास ऐसा solution है 100 mm इसके अंदर 50 gram solute dissolved है अब आपने पानी डालका रिया फिर solvent को extra add करके total volume 200 mm पर सेट कर दिया तब उसका concentration हो जाएका 25% क्योंके आपने इसिए solvent add कि है solute नहीं the amount of medication or solute in the solution did not change only the volume of the liquid diluent this means that the same amount of solute is now in twice as much diluent creating a weaker solution the same would be true for a solid product ointment or creams a cream with a percent strength of 18% and a weight of 20 gram that is combined with an additional 20 gram of cream base would now have a percent strength of 9% तो यह basically यही idea है कि अगर आप आप आपका जो active ingredient है उसके quantity same रखते हुए उसका जो solvent है in case of liquids in case of solutions और उसका जो base ointment है in case of cream base है in case of ointments अगर आप उसके mixing करते हो तो proportionately उसका जो strength है percentage strength वो भी कम हो जाएगा जाने कि अगर आपने वास 100 gram ointment है जिसके अंदर 18% concentration है तो आपने cream base मिला के उसको 200 gram कर दिया तो फिर उसका concentration 18% से 9% पर आजाएगा तो यही बात आपको solid-solid dilution में भी धान में रखनी होगी when performing calculations to create a more dilute product the shortest route is not always the best it is important to be accurate so that may mean more steps in the calculation तो हमेशा accurately इसको करना बहुत आवशक है shortcut लेना गलत बात है आपको three key rules याद रखने है पहला है ratio strength should be converted to percent strength for easier calculation अगर आपके पास ratios है तो ratios को percent में convert कर दीजिए calculation आसान हो जाएगा proportions अगर आपके पास है 20s to 35 तो उनको उनको जो least simple form होता है most simplified form उसमें reduce कर दीजिए जैसे कि for example 1s to 500 का जो ratio है उसको आपने 0.2% में convert कर दिया similarly आपके पास proportion at 20s to 5 और fractions है 6s to 30 तो उनको भी simplify कैसे करेंगे आप 20s to 5 को वो हो जाएगा 4s to 1 क्योंकि 5 से 20 divided हो जाता है similarly 6 से 30 divided हो जाता है 6 आप use करेंगे तो तो 1s to 5 हो जाएगा तो यह इस तरह से कुछ simplify होगे औ और साथी साथ आपको equations solve करते हों बाड मा सुरूल का भी खाया रखना है बाड मा सुरूल आपको क्या कहता है कि सबसे पहले brackets simplify कीजिए bracket के बाद order, order के बाद division, division के बाद multiplication, multiplication के बाद addition और फिर finally subtraction तो कुछ इस तरह से आपको आपके जो equations होते है calculation, dilution के calculation करते हो वो solve करने हो तो चलिए सबसे बहले पहला example देख लेते हैं, इसमें हमें कुछ information प्रवाइड की गई है और उसके basis पर एक question पुछा का है, जिसका answer हम चूँदेंगे, हमारे पास सिर्थ इतनी information है कि हमारे पास एक solution है, जिसका strength कितना है, in the form of ratio, 1s to 500 weight by volume, इसका मतलब है कि for every one unit of solute, there are 500 units of solvent, right, अब इसको, और हमें इसका, इसकी specific quantity ढूंड़नी है, जिस quantity को dilute करने पर हमें 3 liter solution मिल सकता है, जिसका concentration 1s to 2000 weight by volume होगा, तो यह हमारे given information है, तो हमारे पास 3 अलग-अलग variables हैं, जिनकी values हमें provide की गई है, तो हमें 4th value ढूंड़नी है, 4th value क्या है, quantity of 1s to 500 weight by volume solution, तो यह धूंड़नी के लिए सबसे पहले जो हमने पढ़ा था, 2-3 steps है, पहला step क्या है, आप ratios को simplify कीजिए, तो सबसे पहला ratio क्या है, 1s to 500, 1s to 500 को simplify कैसे करेंगे, 1 divided by 500 is equal to x divided by 100, तो अगर 1 में 500 है, तो 100 में कितना है, इसे को result अगर हम करेंगे, तो x is equal to 0.2% मिल जागा, तो यह उसका percentage strength हो गया, 1s to 500 solution का, similarly 1s to 2000 का equation अगर आप solve करेंगे, तो आपको total concentration मिल जागा 0.05%, तो यह basic, दो अलग-अलग solutions हम जानते हैं, कि हमें use करने हैं, और दोनों का concentration अब पता चल चुका है, अब एक आपका basic formula हमेशा याद रखना है, जो formula होता है, n1 v1 is equal to n2 v2, और फिर q1 c1 is equal to q2 c2, या फिर m1 v1 is equal to m2 v2, तो basically यह सारे formulas एक underlining principle को express करते हैं, और वो principle क्या है, proportionality का जो relationship है, जैसे for example, यहाँ पर आपके पास किसी भी solution से related 2 जान का रही है, उसका concentration और उसका volume, तो concentration और volume में हमेशा याद रखिएगा, कि एक inverse proportional relationship होता है, इसका मतलब यह है कि किसी भी solution का अगर value कम होता है, तो concentration बढ़ जाता है, तो फिर volume बढ़ जाता है, तो फिर volume बढ़ जाता है, तो यह inversely proportional है, जो relationship यहाँ पर दिख रही है, तो Q is for quantity and C is for concentration, तो पहला जो solution है, let us assume यह 1s to 500 बढ़ जो solution है, यह first solution है आपका, तो इस solution का जो quantity है, वो Q1 है, और इसका जो concentration है, वो C1 है, concentration थो हमारे पास है, 0.2, लेकिन quantity हम नहीं जानते हैं, हमें वो calculate करनी है, तो इसका relationship कैसे है, डेपिक्टो का, Q1 is inversely proportional to C1, उसी तरह से Q2 is inversely proportional to C2, अब अगर हम Q1 का और Q2 को, Q1 से Q2 को डिवाइड करते हैं, Q1 से Q2 को डिवाइड किया, तो 1s to C1 divided by 1s to C2 हो जाएगा, और इसी को simplify करेंगे, तो C2 norm in numerator पर और C1 denominator पर आ जाएगा, इसका मतलब यह है कि Q1 upon Q2 is equal to C2 upon C1, और इसी का cross multiplication करेंगे, तो आपको Q1 C1 multiplied by Q2, Q1 multiplied by C1 is equal to Q2 multiplied by C2, यह value मिल जाएगी, अब क्योंकि यह quantity को डिवाइड करते हैं, और concentration को, आप जानते हैं कि quantity को डिवाइड करता ह normality, तो यह normality और volume is equal of one solution is equal to product of normality and volume of another solution, similarly molarity and volume of one solution is always equal to the product of molarity and volume of another solution, यह basic principle आपको set हो गया, अब इसी principle की basis पर हमने यह equation मनाया, 0.2% जो first solution का है, divided by 0.05% is equal to quantity of 0.05% solution which is 3000 ml divided by X, which is the quantity of 0.2% solution, तो इनी values को हम simplify करेंगे और आप final answer में मिलेगा 750 ml, तो अब हमें पता चल चुका है कि हमारे पास जो original solution है, 1 as to 500 weight by volume concentration वाला solution, उसके 750 ml solution हमें use करना होगा, in order to make 3 liter quantity of solution which has concentration of 1 as to 200 weight by 2000 weight by volume, तो यह बात हमें पता चल गए, तो इसका मतलब 3 liter में से अगर हम 750 ml minus करते ह है, तो हमें total quantity of solvent मिल जाएगा, तो solvent कितना हो गया, 3000 minus 750, इसका मतलब है 2250 ml, तो 750 ml अगर आप 1 as to 500 weight by volume solution लोगे, और 2250 ml अगर आप diluent solvent लोगे, तो आपको total solution 3 liter मिलेगा, जिसका concentration होगा 1 as to 2000, तो कुछ इस तरह से यह problem solve होते हैं, इसी theme को follow करते हो, चलिए एक और example देखते हैं, जो है example number 2 इस session का, How many grams of zinc oxide 10% ointment is needed to make 2400 gram of 3% concentration ointment, तो देखे, आपके पास 10% बाला ointment है और आपको 3% बाला बनाना है, और 3% बाले ointment की quantity भी आपको पता है, अब basically जब आपको यह particular quantity बनानी है, 2400 gram solid, आपको सबसे पहले तो यह चेक करना होगा, कि उसके लिए कितना zinc लगेगा, फिर उसके basis पर आप calculate कर सकते हैं कि 10% का कितना grams use करना है, तो सबसे पहले चलिए, इन जो percentage values है न, इनको तरहाँ सा convert करते हैं, 3% is equal to 3 by 100, बराबर, और आगे मतलब जो हमारा equation है, q1, c1 और q2, c2 का, उसके basis पर हमें क्या मिला, 3 gram divided by 100 is equal to x divided by 2400, इसको अगर हम simplify करेंगे तो 3 gram multiplied by 24 gram total divided by 100 is equal to 72 gram आ जाएगा, तो यह basic idea यह है कि आपको total जो requirement है zinc का, वो है 72 gram, लेकिन आपके पास जो concentration है, वो है 10%, तो हम क्या करेंगे, फिर इस value को feed करेंगे, अगले step में, आप हम जानते हैं कि 10% में क्या होता है, for every 100 gram, there is 10 gram, अब इसी को हम compare करेंगे, अगर 100 gram में 10 है, तो फिर कितने में 72 आएगा, त अगर हम इसको analyze करते हैं, तो हमें finally यह equation देनेगा, x is equal to 72 gram multiplied by 100 divided by 10, which is equal to 720 grams of zinc, 10% zinc is needed, so 10% purity वाला 720 gram आपको use करना होगा, और अगर 720 gram अगर आप zinc का 10% ointment use कर रहे हो, तो 2400 minus 720 is equal to 1680 gram of ointment base आपको use करना होगा, ताके total volume जो होगा 2400 gram, बहुत simple है, ज्याता complicated नहीं है, formulas भी simple, simple cross multiplication है, ज्यादा चिंता करने के आउशकता है, it's very easy, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, liquid liquid dilutions कैसे होते हैं, diluting liquids changes the concentration of that liquid, naturally अगर आप liquid को dilute करे हो, तो उसका concentration तो change होगा ही, since 3 और 4 components are already known, the concentration of the new solution can be determined by using proportions rules, तो यह total 4 quantities हैं, आपके पास quantity है और उसका concentration है, तो basically यह 4 parameters है, 4 parameters म से determine कर सकते हो, this measure can also be used to determine how much product can be made from a known amount of higher concentration, तो और इसी mechanism के इस्तिमाल करके हम यह भी determine कर सकते हैं, कि आपके पास अगर particular concentration का एक particular volume present है पहले से, तो आप total कितना product उससे बना सकते हो, एक particular concentration का है, तो इससे related यह third problem है, तो इसमें देखिए, what is the new concentration of a dextrose 70% 500 ml solution diluted to 2000 ml, तो देखि कि आपके पास एक पहले से solution पढ़ा है, जिसका concentration था 70%, यह dextrose का solution है, तो 70% concentration है dextrose का, और total volume है 500 ml, और इसको dilute कर दिया up to 2000 ml with water, तो जब यह dilution किया गया है, तो उसके concentration में change जा है, exactly तो फिर आप नया concentration क्या है, यह अगर हमें calculate करना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ह हमरे पास 4 में से 3 values पहले से हैं, तो 70% हो गया हमारा concentration 1, 500 ml हो गया हमारा quantity 1, और 2000 हो गया quantity 2, अब Q1 divided by Q2 is equal to C2 divided by C1, यह equation को याद रखिये, और वह ही values अगर हम यहाँ पर feed करते हैं, तो हम यह equation मिलता है, X is equal to 70 multiplied by 500 divided by 100 is equal to 350 gram total grams of dextrose in 500 ml water, तो अब हमें पता चाल गया है कि 500 ml solution में total 350 grams of dextrose present था, तो अब हम इसी 350 grams को क्या करेंगे, dilute कर देंगे up to 2000 ml, तो 350 grams in 2000 ml is equal to X upon 100 ml, तो यह इससे आप percentage calculate कर सकते हो, इस equation को resolve करने का ता आपको final value मिलेगी 17.5%, तो जो initial concentration था, 70% वाला, वो drop होके है भी 17.5% होके है, इसी calculation को हम Q1, C1, Q2, C2 का formula यूज़ करके भी solve कर सकते हैं, तो देखिए, Q1, C1 का जो solution हो, कुछ इस तरह से आया है, Q1, C1 is equal to Q2, C2, 500 ml multiplied by 70 is equal to 2000 ml multiplied by X percent, इस equation को resolve करने के लिए 22,000 का अमिरे denominator के भीज़ दिया, तो final answer का मिल जाएगा, 500 multiplied by 70 is equal to 3500 divided by 2000 is equal to 17.5, X is equal to percent, 17.5%, तो कुछ इसी साबसे, आपका फोर्थ एग्जाम्पल में, आप Q1, C1 is equal to Q2, C2 formula का इस्तेमाल करके, अन्नोन जो आपका concentration above determine कर सकते हैं, फिर है, example number 5, how many milliliters of 3% gentamicin solution can be made, from 60 ml of 10% gentamicin, तो यहाँ पर आपके पास एक solution है, जिसको हम stock solution, यह फिर stock alignment कह सकते हैं, तो gentamicin का solution है, वो 60 ml आपके पास है, और उसका concentration है 10%, तो इसका इस्तावाल करके, आपको अगर 3% का मैं कहूं solution बनाई है, तो total कितना बन सकता है, यह हमें देखना है, तो इसके लिए भी again Q1, C1 और Q2, C2 का formula यूज हो सकता है, आपका पहला जो solution है, वो क्या है, 3% वाला है न, तो समझ दीजे, अपला पहला जो concentration है, C1 है आपका 3% हो गया, और आपका Q1 आप नहीं जानते, आपको आगे क्या करना है, Q1, C1 is equal to Q2, C2, तो Q2 कितना है आपका, 10, sorry 60, और C2 कितना है, 10, 60 multiplied by 10 divided by 3 is equal to कितना हो गया, 200 ml, और यही quantity आपको आप बना सकते हो, 3% gentamizing solution की, तो इसको एक दूसरा method भी क्या है, मतलब जो regular method है, 10% को आपने convert कर दिया, 10, 100 में है, तो फिर 60 में कितना है, इसको resolve कर दिया आपने, तो आपको answer मिलका 6 gram gentamizing, यानि कि जो total 10% volume जो आपके पास है 60 ml का, उसके अंदर total 6 gram gentamizing है, अब इसको आपने dilute करना है, अब तब तक जब तक कि आपको 3% नहीं मिल जाता है, तो 3% का मतलब क्या होता है, 3 divided by 100 is equal to 6 gram gentamizing, divided by x, क्योंकि यह quantity आपको पता नहीं है, क्या है, इसको resolve किया आपने, तो आपको final answer मिलका है, x is equal to 200 ml, तो इसका मतलब है कि आप overall 200 ml solution बना सकते हो, solids का dilution, liquids का dilution की तरह ही होता है, सिर्फ यह ज़रा physically अलग दिखता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपके पास एक active ingredient की paste है, और यह आपका cream base है, और फिर आपके पास एक बड़ा bulk बन जाता है, जो essentially speaking आपका diluted content है, in dilution of solid products, creams and ointments reduces their concentration also, they can be represented as ratio strengths or percent strengths, just like solutions, they are diluted with an ointment or cream base, with no active ingredient, the calculations are done the same way as solutions dilutions, the proportion rule or quantity concentration formula can be used also, तो अब तक हमने जो formula is used किये solutions के लिए, same semi-solid जो आपके products होते हैं, यानि कि ointments, pastes, gels, उन सभी के लिए इनका इस्तावाल भी किया जा सकता है, तो इससे related एक problem देख लेते हैं, how many grams of lidocaine 20% ointment and how many grams of an ointment base must be combined to obtain 2 pounds of a 2.5% lidocaine topical ointment, यहाँ पर देखें कुछ information आपके पास पहले से available है, पहला point क्या है, कि how many grams of lidocaine 20% ointment, तो आपके पास जो starting material है, वो क्या है, 20% lidocaine ointment, उसके कितने grams और ointment base के साथ कितने quantity आपको combine करनी पड़ेगी, ताकि आपको मिलेगा 22 pounds of 2.5% lidocaine topical ointment, तो यह आपको देखना होगा, अब इसके लिए conversion factor आपको provide किया है, 1 pound is equal to 454 grams, इसका मतलब है 2 pounds is equal to, कितना हो जाएगा, 908 grams, तो चलिए आपके पास percentages हैं, पहले percentage को फटाफट quantities में हम express करते हैं, और उसके बेचिस पर exactly calculate करेंगे, किससे solution में आपका जो active ingredient है इस case में, lidocaine वो कितना है, तो हमारे पास पहला concentration क्या है, 2.5% है, तो 2.5% is equal to, उसका मतलब है कि, 2.5 gram in 100 gram होगा, 2.5% का मतलब, तो 908 gram, जो 2 pounds है, उसमें total कितना lidocaine आएगा, इसकी formula को हमने simplify किया, तो हमें answer मिलगा 22.7 gram, तो 22.7 gram lidocaine क्या आवशक्ता है, अगर आपको 2 pounds of solution बराना है, कौन सा 2.5% वाला है, ये वालू तो हमें मिल गई, अब हमें ये determine करना है, कि 22.7 gram lidocaine के लिए, हमें कितना 20% वाल आइंक्मेंट क्यूज करना होगा, तो इसलिए 20% को आप convert करेंगे, 20% का मतलब है, इन 100 grams, there is 20 grams, और फिर तो अगर 100 grams में 20 grams है, तो फिर 22.7 grams कितने total ointment में होगा, इसको अगर हम आपको cross multiply करें, तो finally हमें answer मिले का 113.5 grams, तो हमारा जो total quantity है, 20% ointment का, वो होगा 113.5 grams हमें यूज करना होगा, ताकि हमें 2.5% वाला 2 pounds quantity, इतना lead token का topical ointment बन सके, लेकिन हमें 2 pounds बनाना है न, 2 pounds हैंने total 908 grams बनाना है, तो 908 grams में से, अगर हम 113.5 को minus कर दे, तो हमें answer मिलेगा 794.5 grams of ointment base, तो 794.5 grams ointment base, 113.5 grams of lead token, 20% ointment, इनको अगर आप mix करेंगे, तो आपको 2 pounds मिल जाएंगे, lead token topical ointment के, जिसका concentration है 2.5, इसी same formula को अगेन आप Q1, C1 is equal to Q2, C2 से भी solve कर सकते हैं, जो काफी आसान है, exactly आपको जल्दी answer मिल जाएगा, इसके बाद आता है allegations method, allegations method बहुत important है, ये खास करके तब आपके काम में आती है, जब आपके पास same active ingredient के, multiple solutions, अलग-अलग concentration के present होते हैं, इन concentrations का इस्तमाल, अलग-अलग concentration वाले solutions का इस्तमाल करके, आप एक नया solution बना सकते हो, जिसका concentration, जो target solution है, इसका concentration आपके lowest और highest concentration के range में होगा, allegation method is a method used to calculate the percent strength, when combining multiple strengths of the same ingredient, it can also be used, when the volume of each of the two different strengths of the same ingredient, must be determined in order to make a new strength, this new strength must be in between the two strengths that are being combined, इसके लिए एक matrix है, एक grid है, इसको allegation grid लिकेते हैं, जो आपके screen पर आपको दिख रहा है, इसमें लिखते वक्त कुछ इस तरह से लिखा जाता है, देखिए, जब आप grid को fill out करते हैं तो आपको higher concentration, left hand side top corner में, lower concentration, left hand side bottom corner में, और आपका जो 3 by 3 का जो matrix है, उसके central जो piece है, center में, उसमें desired concentration लिखना है, फिर आपको basic कुछ नहीं करना है, basic subtraction करना है, तो high concentration में से आपको desired concentration subtract करना है, और जो value आएगी वो आपको right hand side lower bottom में लिखनी है, desired concentration में से आपको lower concentration minus करना है, और जो difference आएगा वो आपको right hand side top corner में लिखना है, अब ये जो right hand side जो है आपकी RHS, इस grid की, वो indicate करती है number of parts, यानि कि ये एक तरह से ratio को indicate करती है, जिस ratio में higher concentration और lower concentration वाले liquids को mix करना चाहिए, ताकि आपको desired concentration वाला solution मिले, यहाँ पर volume का खेल इस वक्त नहीं हो रहा है, यहाँ सिर्फ concentration का खेल हो रहा है, right, और इन दोनों को जब हम add कर देते हैं, तो हमें total parts of solution मिलते हैं, और total parts of solutions with respect to number of parts of individual component, यह हमें पता चल जाए, तो required volume कैसे बनाना है, यह calculate करना कोई मुश्किल बाद नहीं होती. There are two different ways to perform allocation calculation. Allocation calculation perform करने के दो अलगरत तरीके हैं. The first method uses the total volumes of the solutions, and total grams of the ingredient in the solutions, and then using the proportion rule, the new percent strength is determined. तो यह काफी आसान है, यह multiple अलग-अलग solutions हैं, जिनकी अलग-अलग strengths हैं, और इनकी अलग-अलग quantity हम mix करने वाले हैं, तो basically हमें क्या करना है, इन सभी को add कर दिना है, क्योंकिक्व एक्टिएंग्डिएंट्स सेम है, तो पहले solution में total number of grams, जितना solute है, तो इसके लिए एक फॉर्मिला है चलो, एक problem है, problem देख लेके हैं, mix together 100 ml of 50% dextrose, with 250 ml of 40% dextrose, and 450 ml of 70% dextrose, with what is the new percent strength, तो हमारे पास dextrose के 3 solutions है, 3 solutions को हमने आपस में mix कर दिया, जब mix किया, तो फिर अब क्या करना पड़ेगा हमें, जो नया solution बना है, उसका concentration हमें determine करना है, तो input data की तरफ देख लेते हैं, सबसे पहले तो हमारे पास 50% dextrose का solution है, उसका 100 ml, फिर हमारे पास 40% का solution है, उसका 250 ml, और 70% dextrose solution का 450 ml, यह तीन अलग-अलग volumes, इन तीन अलग-अलग quantities के साथ हमने mix कर दिया, हमारा target है, जो finally solution बना है, उसका concentration determine करना है, तो जो percentage हैं चरो, percentage को express करते हैं, इनके right form में, तो इनका 50% का मतलब है, for every 100 ml, there is 50 grams of solute, 40% का मतलब है, for every 100 ml, there is 40 grams of solute, similarly for 70% in every 100 ml, there is 70 grams of solute, तो अब यह values हमें मिल चुके हैं, तो इनका हम add कर देंगे, ओके, इनके total quantity कितनी हो गई, 50 plus 100 plus 315, क्योंकि इसको हमने फिर multiply कर दिया, 100 ml के साथ, 250 के साथ, और 450 के साथ, फाइनल कॉंटिटी मिल गई, 50 gram, 100 gram, 300, 15 gram, तो टोटल कोंटिटी जो है, 465, और जो टोटल वॉल्यूम है, वो है, 800 ml, तो 465, डिवादेट बाइ, 800 ml, multiplied बाइ 100, gives you concentration, which is 58%, अब आपको 58% concentration मिल गया, यह उस solution का concentration है, जो specified volumes, आपने मिक्स किये थे, dextrose solution के, तीन अलगए dextrose solution के, उनको मिक्स करने के बाद, जो फाइनल सोलुचन बना, उसका concentration, तो परसेंट स्टेंट, इस तरह से, calculate की जा सकती है, यहाँ पर देखिए, अगर इस allegation grid पर जो है न, यही यहाँ पर express किया गया है, इसमें क्या कहा है, percent strength converted into decimals, and then multiplied by their respective volumes, this new volume is then divided by original volume, and the answer is multiplied by 100, to obtain a pure percent strength, तो यह जो हमारा formula है, q1 c1 multiplied is equal to q2 c2, उसी का invert आपने express किया है, तो चलो यहाँ पर देख लेते हैं, mix together 100 ml of 50% extras, 250 ml of 40% and 450 ml of 70% extras, same question है, लेकिन solve करने का तरीका लागे, देख लिए, तो आपके बास अगर 50% है, तो उसका मतलब है, 0.5 multiplied by 100 ml, यहाँ देखे 50 ml हो गया, 40% का मतलब है, 0.4 multiplied by 250 ml, क्योंकि देखिए, इन numbers को हमने convert कर दिया है, और 70% है, इसका मतलब है कि 0.7, इसका multiplication factor हो गया, इनको multiply करते गए हम, 100, 250 और 750 के साथ, तो final हमें volumes भी मिलते गए, और इन volumes को add किया, तो हमें वही answer मिला जो हमें पहले मिलाता है, तो इस is also another method, allocation method, both methods produce the same answer, as mentioned earlier, the simplest way is not always the best way, confidence in calculations is important, so the method used, when more than one is possible, depends on the purpose, तो जब multiple methods आपके पास हैं अवेलेबल, तो कौनसे method कौनसा individual चूश का रह गाया, पूरी दर से एक personal question बन जाता है, allegations alternate is the method used to determine the volume necessary for each ingredient combined, that is same ingredient, different percent strength, to produce a new percent strength, this new percent strength must be in between the two being combined, तो यह हमें पहले भी discuss किया है, कि allegation method के इस्तेमाल करके आपके पास multiple concentration वाले जो दो solutions है, उनका इस्तेमाल करके आप एक third solution बना सकते हो, जिसका concentration आप determine कर सकते हो, using the allegation grid, the allegation grid कैसा है जड़ा, इस photo की तरफ देह लिजे, इस image की तरफ, the grid should look like this, higher concentration यहाँ पर आएगा, left hand side top corner में, जो आपके desired concentration हो, exactly center में आएगा, और जो lower concentration हो, left hand side bottom corner में आएगा, similarly, right hand side top corner में, desired minus lower का जो difference है, जो लिखा जाएगा, और right hand side bottom corner में, higher concentration minus desired concentration का जो gap है, उसको mention किया जाएगा, तो इस basis पर आप calculations कर सकते हो, exactly, कि आपको particular जो desired solution है, आपका percent strength वाला, वो कैसे बनाए जाएगा, उसके लिए कौनसे एक solution के, कितने parts mix करने होंगे, यह जानगारी इस के basis पर आपको finalize की जा सकती है, इस method uses a grid to complete the calculations, it resembles a tic-tac-toe board, and provides a great visual for calculating, the answers obtained will be the ratio in which ingredients should be combined, the ratio should always be simplified to the smallest form, the person's strength on hands go in the left hand boxes of the grid, the desired person's strength goes in the middle box, and the parts needed are in the right hand boxes, which translate to the ratio. When the desired strength is subtracted from the higher strength, it represents the parts needed of the lower strength, the lower strength is subtracted from the desired strength, and it represents the parts needed of the higher strength. तो कुछ इस बेसिस पर ये काम पूरा होता है. इसके लिए एक problem देखेते हैं, a patient needs 70% dextrose, pharmacy carries only 95% and 30% strength, what proportion is needed to mix the solution in order to make 70% solution? एक patient को बहुत necessary है, डॉक्तर में प्रिस्क्राइब किया है, कि इनको 70% solution दिया जाए dextrose का. अब ये बाद तो finalize हो गए कि concentration कितना दिना है, लेकिन problem यह है कि hospital में सिर्फ 95% और 30% वाले solutions अवेलेबल हैं, तो फिर इस तरह के problems हम solve कर सकते हैं, allegation method का जो grid होता है, उसका इस्तमाल करके, तो हम इनको इस तरह से mix करेंगे, 95 और 30 को आपस में, कि जो resulting solution होगा, उसका concentration 70% बन जाएगा, तो हम जानते हैं, याद हैं में अच्छी से, ये allegation की grid में, left hand side top corner में हम क्या लिखेंगे, higher concentration, left hand side bottom corner में lower concentration, और center वाला जो टाइल होता है, उसमें desired concentration, तो 95, 70 और 30 का इस तरह से हमने इस system बना लिया, अब इन में से हमें differences calculate करने हैं, तो हमें ये भी पता हैं कि right hand side top corner में क्या होगा, desired concentration और lower concentration के बीच का gap याने, कि 40, और फिर lower corner right hand side में जो box है, उसके अंदर जो होगा, वो कितना बनेगा, 95, minus 70 is equal to 25, so these are the parts, इसका मतलब है, कि 40 parts of 95% dextrose, plus 25 parts of 30% dextrose, अगर आप mix करेंगे, तो आपको finally answer कौन सा मिलेगा, 70% solution, अब इस particular ratio को हम क्या करेंगे, simplify कर लेंगे, और वो हो जाएगा 8 as to 5, right, क्योंकि 5 से दोनों सेट को divide कर दिया हमने, 5 is a 40 and 5 is a 25, तो basically क्या हो गया, कि आपका जो higher concentration है, और lower concentration है, उनको अगर आप 8 as to 5 ratio में mix करेंगे, तो आपको 70% वाला solution बच जाएगा, अनदर problem है, mix 70% and 30% dextrose, तो अप्टेन 1000 ml of 40% concentration, तो इस problem में क्या है, आपके पास दो अलग-अलग quantities है, 70% भी है, 30% भी है और 40% भी है, तो इनको हम allocation green में feed करेंगे, तो आपका higher concentration 70, lower concentration 30, और desert concentration 40 हो गया, इसको simplify करेंगे, 70-40 is equal to 30, 40-30 is equal to 10, इसका मतलब है कि, अगर हम दोनों साट को divide करेंगे, तो 1s to 3 ratio हो जाएगा, 1s to 3 का मतलब है, आपको 70% का 1 part लेना होगा, और 30% का 3 parts लेने होगे, उनको अगर आप mix करेंगे, तो आपको 40% concentration वाला solution मिलेगा, ओके, तो अब total parts न हमें पता चल गए, कि 1 part of 70% and 3 parts of 40%, तो total कितने parts होए, 4 parts होए, तब इन 4 parts में आपको क्या करना है, 1 part 70% और 1 part 30% वाला mix करना है, तो 1 part of 70% is equal to, अब इसका 1 part कितना हो गया, 1000 ml का, वो हो गया, 250 multiplied by 1 is equal to 250 ml, और 3 parts कितने हो गया 30% के, 250 multiplied by 3 is equal to 750 ml, total volume कितना हो गया, 1000 ml, तो basically in quantities को आप अगर इस तरह से mix करोगे, 250 by 750, तो आपको final solution है वापके अभिसाब से मिल जाएगा, यानि कि आपके पास होगा 40% concentration, वाला dextrose solution जिसके volume होगी 1000 ml, how much 85% aminosin must be added to 150 ml of 60% aminosin, to make an 80% solution, तो अगर आपको 80% solution बनाना है, तो आप कैसे बनाओगे, देखिए, 85% आपके पास पहले से पढ़ा है, और आपके पास 65% का solution भी पहले से पढ़ा है, आपका target है 80%, तो आपको एसी specific quantity add करनी है, 85% solution की 60% solution में, कि final resulting solution का concentration हो 80%, आप जो 60% वाला solution उसकी volume भी हमें दी गई है, वो है total 150 ml, तो इसके basis पर हमें अभी calculate करना है कि कितना quantity add करना है, 85% ammunition का, तो चलिए देखते हैं, higher concentration 85, lower concentration, 60 desired after target concentration 80, equation को solve करेंगे तो हमें value मिल जाएगी, 60% solution का 5 ml, और 85% solution के 20, तो इनी को अगर हम simplify करें तो 4s to 1 हो जाएगा, इसका मतलब है कि 4 parts of 85% और 1 part of 60%, ओके, ये इसको अगर हम mix करेंगे, तो हमें 80% solution मिल जाएगा, but we have been instructed to consume all the 150, तो अगर हम 1 को multiply करते हैं, 150 से तो 4 को भी multiply करना होगा, 150 से, यानि कि 150 ml, plus 600 ml, इस तरह से calculation होगा, यहाँ पर 60, 600 ml है, 150 ml है, इनको आप add कर दीजिए, तो टोटल आपको 750 ml solution बिन सकता है, जिसका concentration होगा 80%, तो यह proportion इस तरह से calculate किये जाते हैं, अगला problem है sodium chloride, sodium chloride का 23.4% solution आपके पास है, और उसमें पानी mix किया है, to make 2 liter of 0.9% sodium chloride, तो वो भी कुछ इस तरह से काम करता है, 23.4, यह हमारा high concentration हो गया, इसमें water डाला है, water concentration, 0 है, dessert concentration है हमारा 0.9%, इनी problems को अगर हम solve करें, तो हमें final आंथर मिलेगा 225 और 9 parts के स्वरूप में, तो अब हम जानते हैं कि 9S to 225 ratio होना चाहिए, विच इंप्लाइस 1S to 25, यानि कि 1 part of sodium chloride 23.4 solution, 4% solution, और 25 parts of water, shall be mixed in order to form 2 liters, अब आपको यह determine करना है कि कि कितना कौट पानी mix करना है, 2 liter चाहिए आपको, बराबर, तो 2 liter 0.9% का solution बनाना है, तो उसके लिए उसमे sodium chloride कितना आना चाहिए, वो भी हमें calculate करना हो, तो यहाँ पर देखिए, total parts कितने हो गए, 1 is to 25 ने 26 parts हो गए, ओके, तो volume needed is 2000 ml, तो 2000 ml को 26 से डिवाइड कर दीजिए, तो एक single part कितना हो गया, 76.9, अब इस 76.9 multiplied by 25 कर दीजिए, तो आपको answer मिल जाएका तो 76.9 ml per part, इसको round up कर दीजिए, आपको 77 ml, 1 part of 23.4% is equal to 77 ml, तो 25 parts of water is equal to 76.9 multiplied by 25, is equal to 1912.5 ml, इसको भी round up किर दीजिए, 1923 ml तर, तो finally जब आप answer देखेंगे, 1923 ml plus 77 ml is equal to 2000 ml, तो कुछ इस तरह से आप calculate कर सकते हैं, कि exactly 23.4% sodium chloride आपका solution है, उसको गर आपको 0.9 में convert करना है, keeping in mind that the total volume should be 2 liter, तो कुछ इस तरह से होगा, तो conclusion में, systematic dilution methods significantly improve the accuracy of solution, preparation especially at low concentration of highly potent chemicals, during chemical analysis of trace residue, the dilution techniques are absolutely crucial, तो हमें एक बात इसको याद रखनी, जो इसके बारे में याद रखना ज़रूरी है, कि serial dilutions जब हम करते हैं, तो उनसे हमारे solutions के बाराने की, जो procedure उसकी accuracy बढ़ती है, उसका preparation अच्छा हो जाता है, solution का, और हमारे जो inherent errors होते हैं, manual practices की वज़े से, वो भी कम होते हैं, अलग-अलग तरह कि जो trace residue के, अगर हमें analysis करना है, तो ऐसे situation में, dilution techniques हमारे काफी काम में आते हैं, और उनकी वज़े से, multiple tests perform कर सकते हैं, small quantity of solution पर भी, तो इसी के साथ, हमारा session आज खतम होता है, thank you very much, इस session को attend करने के लिए, यह एक एक इदम basic session था, जो calculation से related था, और laboratory में काम करने में वाले, किसी भी chemical analyst के वाफी काम का था, आशा करता हूँ कि, इससे आपको काफी सारी नई बाते पता चली हैं, जिनको यह सब बातें पहले से पता थी, उनका शायद एक अच्छा revision हुआ होगा, तो भी मुझे बहुत कुशी होगी, thank you very much इए वीडियो देखने के लिए, वीडियो को like करना ना भूले, और चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब करें, thank you very much.